ये मैं मेरे भाई की रोका सेरेमनी की पार्ट टू वीडियो ले आई हूँ। इसमें देखिए मैं अपना खाना पीना आप सबके साथ शेयर करूँगी। कुछ कुछ छोटी छोटी माइन्यूट डिटेल्स जो होती है वो आप देख लोगे। तो तीन तरीके की कोल्ड ड्रिंक्स थी, पेप्सी थी, लिमका थी और ये फैंटा फैंटा थी हाँ। तो मेरे पास ऑप्शन था मैं कौन सी वाली कोल्ड ड्रिंक पीऊँ तो मेरी मम्मी ने तो लिमका पी, मैंने तो ये फैंटा ले ली। मैं हमेशा कोल्ड ड्रिंक्स में से ना अगर फैंटा होती है तो मैं फैंटा ही पीती हूँ या मिरिंडा वाली जो है मीठी मीठी सी अच्छी लगती है मुझे, क्योंकि आपको पता ही है मैं मीठा ज़्यादा खाती हूँ, है ना। तो यहाँ पे देखिए अब मैं आपके साथ ना मैं यहाँ टेबल पे आ गई थी और देखिए खाने पीने के मामले में मैं बिल्कुल भी नहीं शर्माती, मुझे को किसी को पूछने की ज़रूरत नहीं है कि आप खाना खाइए, मैं अपने आप खाना खा लेती हूँ, उठा के प्लेट बना लेती हूँ अपनी, क्योंकि मैं बहुत फूडी हूँ, आपको पता है, है ना। तो यहाँ पे देखिए मंचूरियन है, चीज़ चिली, पनीर पनीर टिक्का है, हाँ पनीर टिक्का है और साथ में ये इसको क्या बोलते हैं, स्प्रिंग रोल्स। यहाँ पे लेकिन एक बात मैं बताना चाहूँगी, यहाँ का खाना बहुत अच्छा था, सच में बहुत। मेरा तो दिल है मैं कभी वैसे ही आके खाना खा के चली जाऊँ, यहाँ इतना अच्छा खाना था यहाँ का। और मेरा ना सबसे हमेशा से रहता है कि कभी भी कोई फंक्शन हो, शादी हो, ब्याह हो, तो मैं उस दिन जैसे मान लो शाम का फंक्शन होगा ना, मैं सुबह लाइट खाना खाऊंगी, बट आज मैंने हैवी खा लिया था खाना, मम्मी ने ज़बरदस्ती दो आलू के पराठे सुबह खिला दिए थे, वरना मैंने सोचा था मैं फ्रूट डाइट खाऊंगी, क्योंकि मेरे को ना हमेशा ये होता है कि किसी शादी ब्याह फंक्शन में जाओ ना, मैं सब कुछ ट्राई करना चाहती हूँ थोड़ा थोड़ा। मतलब ऐसा सच नहीं है कि देखो मान लो कई लोग ऐसे होते हैं जो सिर्फ ना क्या करेंगे, खाना खाना ही खाते हैं, है ना, रोटी रोटी खाते हैं, कई लोग ऐसे जो सिर्फ फास्ट फूड खाते हैं। मेरा ये रहता है कि मुझे सब कुछ थोड़ा थोड़ा ट्राई करना है, है ना। तो मेरे को, मैं उनमें से हूँ, मैंने आपको बता रखा है ना, जो शादी ब्याह फंक्शन में खाना खाने ही जाते हैं, क्योंकि मैं फूडी हूँ बहुत ज़्यादा, मुझे खाना खाना, मुझे अलग अलग तरीके का फूड टेस्ट करना बहुत पसंद है। तो यहाँ पे देखिए मैं हर एक टाइप की चीज़ ले रही हूँ, क्योंकि मैं प्लेट जो तैयार कर रही हूँ वो Vihaan की और मेरी दोनों की तैयार कर रही हूँ। इसमें से थोड़ा बहुत Vihaan भी खा लेगा, थोड़ा बहुत मैं भी खा लूँगी, क्योंकि Vihaan को भी मैं पपीता खिला के लाई थी यहाँ, तो थोड़ा कम ही खाएगा वो, क्योंकि मैंने उसको पेट ना वैसे शाम को भर दिया था, पपीता खिलाया था मैंने अच्छे से उसको, है ना। तो छोड़ो अभी हम देखते हैं, हम हम खाना खाएंगे। आप देखिए कैसा लग रहा है खाना, खाना तो बहुत ही टेस्टी लग रहा था। और देखिए मैंने ना कुछ कुछ चीज़ें हैं, जैसे मैंने जो दुल्हन है, नई दुल्हन जो होने वाली दुल्हन है, उसकी जो वीडियो है वो मैंने अपनी इस वीडियो में शामिल नहीं किया, वो मेरे भाई के चैनल अंकुर भारद्वाज के चैनल पे देख लेना, है ना। और, और इसके अलावा और भी फंक्शंस हैं जो भी मतलब शगुन का फ़ोटो वगैरह, डांस, वो सब आप वहीं देखना, ठीक है जी। तो चलिए अब मैं दिखाती हूँ, मैं अपनी अपना वो कुछ कुछ दिखाती हूँ। देखिए यहाँ पे Vihaan को मैंने एक पनीर का टिक्का छोटा सा खिलाया था, वो उसने खा लिया था, और बाकी देखो बच्चा है वो तो थोड़ा थोड़ा ही खाएगा, है ना। तो ये स्प्रिंग रोल्स बहुत टेस्टी थे, इतने सॉफ्ट थे, छूते ही टूट रहे थे, बट थे बहुत ही बढ़िया। ये मैंने ट्राई करे, मुझे बहुत पसंद आए। मुझे ना कहीं भी चले जाओ शादी ब्याह फंक्शन में, ये तो चलो मेरे बड़, मेरे छोटे भाई का रोका है, रोका सेरामनी है, मेरे को ना वो बहुत पसंद आता है। मतलब मुझे मुझे स्टार्टर्स बहुत पसंद है, बहुत अच्छे लगते हैं जो स्टार्टर्स होते हैं ना, मैं तो उसी में पेट भर लेती हूँ। मेरे को ना पहले मेरे को ना जैसे कहीं भी शादी ब्याह फंक्शन में ना मुझे टिक्की टिक्की, चाउमीन, चिल्ला, ये सब मैं खाती थी। बट आजकल ना वो फैशन पुराना हो गया, आजकल स्टार्टर्स खाते हैं लोग, है ना, लोग स्टार्टर्स ही पसंद करते हैं खाना, है ना। तो यहाँ पे देखिए Vihaan को एक गिफ्ट मिला था, शगुन भी मिला था। शगुन क्या था वो मैं घर जाके खोलूँगी, फिर आपके साथ मैं शेयर करूँगी, है ना, आपको वीडियो में दिखा दूँगी, नेक्स्ट वीडियो में पता चलेगा हाँ, कि शगुन वगैरह का। अभी ये गिफ्ट, लेकिन देखिए बच्चे का गिफ्ट है, अभी खोल लेंगे, है ना। ये देखिए इस तरीके से एक शगुन मेरा है, एक Vihaan का शगुन है, दोनों का दिया था। और ये शगुन मैंने पर्स में रख लिया था। अब मैं आपको दिखाती हूँ ये खिलौना। ये देखिए ये कितना प्यारा सा, ये ना, अ, सेल से चलता है, इसमें ना तीन बैटरी लगती है और ये ड्रम है, इसमें म्यूज़िकल खिलौना है ये। और Vihaan के लिए ना स्पेशली लेकर आई है होने वाली हमारी भाभी, है ना, बहुत पसंद करके लेकर आए हैं Vihaan के लिए खिलौना, क्योंकि बहुत ही ज़्यादा प्यार से खुद पसंद किया उन्होंने, तो बहुत अच्छा लग रहा था खिलौना। इसको हम थोड़ी देर में चला के भी देखेंगे। यहाँ पे देखिए मैं थोड़ा सा फ़ोटो क्लिक कर रही थी और ये देखिए यहाँ पर बच्चों के लिए सैंडविच मंगवाए हुए थे स्टार्टर्स में, क्योंकि छोटे-छोटे बच्चे दोनों परिवार की तरफ से आए हुए थे। और ये गार्लिक ब्रेड यहाँ की बहुत अच्छी लगी। इवन मुझे ना स्विगी की पसंद नहीं आई थी इतनी गार्लिक ब्रेड, वो खाली खाली सूखी सूखी सी थी, बट ये गार्लिक ब्रेड बेस्ट लगी, मुझे बहुत पसंद आई, मेरी फेवरेट बन गई अब तो गार्लिक ब्रेड। वरना मैंने एक पहली बार ट्राई करी थी, मुझे पसंद नहीं आई थी, बट इस बार मुझे सच में अच्छी लगी। तो यहाँ पे देखिए मेरी, पता है हमारे घर में ना मेरी मम्मी बहुत फूडी है, मैं भी बहुत फूडी हूँ, मेरे पापा जी भी बहुत फूडी हैं, है ना। हमारी फैमिली में सारे फूडी हैं, खाने के मामले में सबको खाना बहुत पसंद है। बट मेरे पापा जी और मेरे भाई में और मेरे में फ़र्क ये है कि देखिए मेरे पापा जी को अगर, अ, कहीं भी दो रोटी अगर वो रो-, एक टाइम की खाते हैं तो वो दो ही खाएंगे, चाहे वो शादी में चले जाएँ चाहे वो कहीं भी जाएँ। बट हमारा ऐसा होता है कि हम दो की ढाई खा लेंगे <laughs> अगर हमें अच्छी लग रही है, टेस्टी है तो, है ना। तो यहाँ पे देखिए ये चॉकलेट शेक मैंने मंगवाया था स्पेशली Vihaan के लिए, और एक गार्लिक ब्रेड मैंने Vihaan के लिए रख ली थी और Vihaan को गार्लिक ब्रेड सच में बहुत पसंद आ रही थी। और Vihaan के साथ ना जैसे मैंने एक दवाई Vihaan की बंद कर दी, और जब से मैंने वो दवाई Vihaan की बंद करी है ना, Vihaan ने खाना पीना शुरू कर दिया है। मैं हैरान हूँ, पिछले छः महीने से Vihaan सुस्ती में पड़ा रहता था, नींद में। जब से वो दवाई मैंने Vihaan की छुड़वाई है ना, Vihaan खाने पीने लग गया है। पिछले तीन चार दिन से मैं फ़र्क देख रही हूँ Vihaan में, और ये फ़र्क मुझे खुशी भी दे रहा है। और एक चीज़ मुझे समझ आ रहा है कि उस दवाई की वजह से Vihaan को भूख ही नहीं लग रही थी, पता नहीं क्या हो रहा था Vihaan को, कुछ खाता पीता नहीं था तभी कमज़ोर हुए जा रहा था। अब Vihaan का ना थोड़ा सा भगवान नज़र ना लगे बच्चे को, लेकिन थोड़ा सा पीछे तीन चार दिन से थोड़ा खाना पीना Vihaan ने फिर से शुरू किया जब से मैंने Vihaan को दवाई वो बंद करवाई। और Vihaan को ना यहाँ पे भी दौरा आ गया था सीज़र का, देखो क्यों आया मैं बताती हूँ। पहले तो ये देख लीजिए खिलौना Vihaan के साथ बड़ा बहुत पसंद है, इसको मैं घर जाके आपको अच्छे से दिखाऊंगी भी, म्यूज़िकल खिलौना है। तो बच्चे को ना जैसे ज़्यादा लाउड, मेरे Vihaan को पता है शुरू से मैंने चीज़ नोटिस की है, जब लाउड म्यूज़िक जहाँ पे तेज़ गाना चल रहे हो, डीजे चल रहा हो, तेज़ शोर मच रहा हो, या बहुत सारे लोग जहाँ इकट्ठे हो जाते हैं अलग, अलग मतलब नई जगह पे, Vihaan को सीज़र आ जाता है। तो यहाँ पे जब Vihaan को सीज़र आया ना तो मेरे को तो पता भी नहीं था, क्योंकि Vihaan मेरी गोदी में था। मेरे सामने जो बैठे हुए थे ना आंटी, उन्होंने बोला आपके बच्चे को क्या हो रहा है देखना। फिर मैंने देखा उसकी आईज़ में वही सीज़र आ रहा था। फिर मैं Vihaan को ना बाहर ले गई थी, बाहर ले जाके मैंने उसको थोड़ी देर शांत किया, फिर ठीक हो गया था। तो दवाई भी दे रखी थी मैंने बाबू को, लेकिन वो वाली जो मेन दौरे की है, दौरे की तो मेन एक ही दवाई है, दूसरी तो दूसरी चीज़ों की है। तो दौरे वाली दवाई तो भी मैं दे ही रही हूँ तो डॉक्टर के लेके जाऊँगी। ये देखिए मेरी मम्मी यहाँ कोल्ड ड्रिंक पी रहे थे, बस मैंने यही था कि एक बार ये फ़ंक्शन निपट जाए, उसके बाद Vihaan का ट्रीटमेंट किसी अच्छे हॉस्पिटल में नए सिरे से शुरू करवाऊँगी। यहाँ Vihaan घबरा रहा था तो मैं Vihaan को पता है क्या करती हूँ, उसके सिर पर चुन्नी ढक देती हूँ, इससे Vihaan थोड़ा सा ना डरता नहीं है, आराम महसूस करता है। तो मेरी मम्मी ने तो सारी चीज़ें ट्राई करी थी, मैंने ना सैंडविच नहीं खाया था, क्योंकि सैंडविच तो देखिए मैं खाती ही रहती हूँ, कहीं ना कहीं इतना खा रखा है, सैंडविच में तो कुछ भी नई चीज़ नहीं होती है ना, वो ब्रेड वाला, लेकिन मेरी मम्मी ने वो भी ट्राई किया था। दो तरीके दो तरीके के सैंडविच थे, एक तो प्लेन सैंडविच था, एक गार्लिक जो ग्रिल्ड सैंडविच था वो भी खाया था। यहाँ पे जो शूट था ना, नाचने गाने का, टीके का, ये देखिए वो मैंने ज़्यादा नहीं लिया, सिर्फ पापा जी का थोड़ा सा डांस मैंने हल्का सा कवर किया। मेरी मम्मी ने भी डांस किया था, कपल डांस भी हुआ था, मेरी होने वाली भाभी ने और भाई ने डांस किया था, और भी पूरी फैमिली ने डांस किए थे। वो सारे जो शॉर्ट्स हैं वो मेरे भाई के चैनल पर देख लेना आप, है ना। मैं मैं ये भी शूट नहीं डालना चाहती थी, फिर मुझे लगा चलो कोई बात नहीं, पापा जी तो डांस करते ही रहते हैं मेरी वीडियो में, ये थोड़ा सा मैंने डाल दिया फिर भी, है ना। तो मेरे भाई के चैनल पे वीडियो आप ज़रूर देखिएगा, क्योंकि वहाँ पर ही एक्चुअल में देखिए मैंने कोई फंक्शन कवर अच्छे से कहाँ किया है, है ना। मैंने तो कोई एक सिंगल बंदा भी नहीं दिखाया लड़की वालों की तरफ से आप अपनी वीडियो में, है ना। ना मैंने इवन लड़की दुल्हन भी नहीं दिखाई होने वाली कैसे तैयार होके आई क्या, है ना। तो वो सब आपको वहीं मिलेगा, वहाँ देख लेना, दो तीन वीडियोज़ आएंगी लगातार आती रहेंगी, वो आप देख लेना। शॉपिंग भी नहीं दिखाई क्या क्या लेकर आया था मेरा भाई दुकानों पे घूम घूम के, क्योंकि मैं नहीं गई थी साथ, तो मैं कवर नहीं किया मैंने वो पार्ट, वो मेरे भाई ने ही कवर किया होगा। तो ये देखिए ये मैंने बाहर लेकर आई थी Vihaan के लिए, और मैंने एक ही प्लेट में केक डाल लिया था। इस केक के ऊपर भी काफ़ी कुछ लिखा हुआ था, वो आप वहीं देखना, <laughs> ठीक है। वो मैंने वीडियो केक कटिंग में कैसे मतलब काफ़ी कुछ चलाया भी था, जैसे होता नहीं है वो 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 स्पार्कलिंग गन वगैरह क्या होती है, है ना, जिससे अच्छी अच्छी लाइटनिंग निकलती है, वो सब हुआ था। तो वो सब आप देखना वहाँ पर, है ना। मैंने शूट इसीलिए नहीं किया, मैंने कहा वहाँ भी तो कुछ देखो ना जाकर, है ना। बाकी ये देखिए खाना पीना अच्छा था, ये देखिए यहाँ का खाना बहुत अच्छा था, सही में बढ़िया था। और मैंने थोड़ा थोड़ा खाना लिया, लेकिन ट्राई सब कुछ किया। पनीर की सब्जी थी, चाप भी थी, दाल मखनी भी थी, इसके अलावा नमकीन चावल थे, रायता था, और दो तीन तरीके की रोटियां थी, नान भी थे, बटर नान थे, इसके अलावा गार्लिक रोटी जो होती है वो वाली भी कुछ थी। तो Vihaan के लिए देखिए मैं राइस ले रही हूँ, क्योंकि Vihaan कुछ नहीं खाता, वो Vihaan सब ये ये सब नहीं खाता, दाल चाप वगैरह ये सब, क्योंकि Vihaan को सूट नहीं करती ये चीज़ें, आप समझिए। मिर्च होती है इसमें थोड़ी सी, जैसे बाहर के खाने में मिर्ची होती है ना, तो बाबू को मैं खिला नहीं सकती। मैं यहाँ पे नॉर्मल दही रायते के साथ रोटी लगा के मैंने Vihaan को आधी रोटी खिलाई थी। और ये दाल मखनी बहुत टेस्टी थी, मैंने खाई है अच्छे से। देखिए मैं भी प्लेट में भर रही हूँ, और ये साथ में चटनी थी ना हरे धनिए वाली। और मेरी मम्मी ने भी बहुत अच्छे से खाना खाया था। मेरी मम्मी भी मेरे जैसी है इस मामले में, वो सब कुछ ट्राई करती हैं। मतलब होता नहीं कि एक एक चीज़ ट्राई ज़रूर करेंगी, खा के देखेंगी। मेरे पापा जी नहीं है मतलब इस मामले में ये है कि उन, उनका पेट भर गया तो वो चाहे उनके सामने कुछ रख दो वो नहीं खाएँगे फिर, बट हम खा लेते हैं। तो ये देखिए मैंने चाप ली थी बाद में थोड़ी सी दाल मखनी, ये रोटी है, नान है, और ये देखिए मेरा खाना पीना हो गया था। उसके बाद मैं बाहर वॉशरूम के लिए गई थी, तो मैं यहाँ पर ना थोड़ी सी अपनी एक छोटा सा वीडियो बनाने लग गई थी। मैंने सोचा मैं अपनी ड्रेस अच्छे से अब आपको दिखाई देती हूँ। ये ये वाले सैंडल्स ना मेरे सही है, मैच हो जाते हैं, क्योंकि गोल्डन कलर है तो गोल्डन ड्रेस के साथ मैच हो जाते हैं। और मैंने ना चूड़ियाँ नहीं पहनी ज़्यादा हैवी हुवी, कुछ भी नहीं पहना। मेरे पास एक छोटा सा ही ब्रेसलेट रखा था हाथों में, बस मैंने यही पहन लिया क्योंकि सिंपल सोबर अच्छे लगते हैं। और रेड कलर ही पहना मैंने, रेड कलर का ही सूट मेरे पास था और ये बहुत सुंदर लग रहा था और ग्रेसफुल कलर था एकदम, कितना प्यारा लग रहा है। और मैं देखिए सारे स्टीरियोटाइप तोड़ देती हूँ आज के बाद देखिए, क्योंकि मेरे पति नहीं है और लोग कह देते हैं कि विधवा को लाल रंग नहीं पहनना चाहिए, और देखो मैंने तो रेड कलर का बढ़िया सा जोड़ा पहन के गई सुंदर, है ना। आज के बाद कोई भी बोले ना तो आप लोग ये मेरी वीडियो दिखा देना और कह देना कि इसका भी पति नहीं है, और ये देखो कितना अच्छे से तैयार होके जाती है फंक्शन में, रेड कलर का सूट पहन के गई है एकदम, है ना। तो कभी भी ना कलरों से कुछ नहीं होता, दुख का कोई लेना देना नहीं होता। देखो दुख तो दिल में ही होता है। तो आप लोग भी मैं ये बात बोलूँगी जिनके हस्बैंड नहीं है, अच्छे से तैयार हो, अपनी लाइफ को अच्छे से जियो, दुनिया की परवाह मत करो कि लोग क्या बोलते हैं। ऑलरेडी हम बहुत कुछ सहन कर चुके हैं, अपनी लाइफ में सफ़र कर चुके हैं, तो अपनी ज़िंदगी तो खुल के जियो, जितनी भी जो लाइफ है अच्छे से जियो, है ना। तो को, कोई किसी के बारे में कोई नहीं सोचता, और जो बात बनाते हैं वो बनाते रहने दो, और जो आपसे प्यार करते हैं वो तो आपको खुश देखना चाहते हैं और वो कभी आपके लिए बात भी नहीं बनाएंगे और हमेशा आपको खुशी देखेंगे, है ना। तो देखिए और जहाँ जिस घर में देखिए बेटियों को इतनी इतना प्यार मिल रहा है तो वहाँ पे बहुओं को कितना प्यार मिलता होगा, आप ये सोचिए, है ना। जहाँ तो मैं हम तो भाई अपनी होने वाली बहू को बहुत प्यार देने वाले हैं, है ना। हम तो अभी से ही बहुत खुश हैं और बहुत चाव है हमें इस शादी का। तो नेक्स्ट पार्ट मैं लेकर आऊँगी और मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। लाइक सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। बाय।